हम जिस मॉड्यूल को कर रहे हैं उसका नाम है sheet metal. Sheet metal module तीन है शायद ये, तो इसको हम कर रहे हैं। और इससे पहले हमने wire gauge, standard wire gauge के बारे में समझा, जो इलेक्ट्रीशियन और fitter trade में, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले उससे वायर का डायमीटर नापते हैं और fitter trade वाले उससे थिन शीट्स को नापते हैं। जैसे मैंने अपने पहले इस मॉड्यूल के पहले लेक्चर में आपको बताया था, इसमें बहुत सारे हैंड टूल्स ऐसे होंगे जो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। आज एक स्पेशल हैंड टूल है जिसको हम कहते हैं स्निप। ये कटिंग टूल की श्रेणी में आता है, ये काटता है। कटिंग टूल और भी बहुत सारे होते हैं, जैसे फाइल, हेक्सा, चिसल। अगर आप छह एम एम आठ एम एम के बीच में SHEET METAL में काम कर रहे हैं तो फाइलिंग कर सकते हो, चिसल से भी काम कर सकते हो, हेक्सा से भी काम कर सकते हो। लेकिन अगर आप एक M M, point eight M M, one point two M M, बहुत पतली पतली चादरों की बात कर रहे हैं, मतलब हम इस तरीके की बात कर रहे हैं, इतनी पतली चादरों की बात कर रहे हैं जिससे डब्बे वब्बे बनते हैं, कनस्तर वगैरह बनते हैं, ठीक है। अगर इस SHEET METAL की हम बात कर रहे हैं तो इस पर आप हेक्सा नहीं चला सकते। सोच सोचो इस पर हेक्सा चलाएंगे तो ये इतना फ्लेक्सिबल है, हेक्सा चलेगा नहीं ना, चोट भी लग जाएगी, हेक्सा भी टूट जाएगा। इसमें फाइलिंग करोगे तो फाइलिंग थोड़ी होगी, ये फाइल के साथ साथ ऐसे ऐसे भागेगा। तो इसके लिए एक और कटिंग टूल होता है जो SHEET METAL में ही प्रयोग होता है। आप समझ जाएंगे कि वो मोटी चादरों में क्यों प्रयोग नहीं होता। उसको हम कहते हैं स्निप, और वो ये है, ये है आपका स्निप। अब कैंची जैसी कोई चीज़ है ना, इससे आप बहुत मोटी चादर तो नहीं काट पाओगे, इतनी ताकत कैसे लेकर आओगे। तब हम इसी तरीके का ब्लेड एक प्रेस में लगाएंगे और तब काटेंगे। मोटी चादरों को भी अगर काटना होगा तो हम या तो मतलब एक आरी होती है जो मोटर से चलती है, या फिर हम अगर प्रेस भी यूज़ करेंगे तो वो पावर ड्रिवन होगी, हाथ वाला नहीं होगी, हाथ से काम नहीं करेंगे ना, तो इतनी ताकत हम नहीं लगा सकते। हम हैंड टूल्स की बात कर रहे हैं, कटिंग टूल भी हैंड टूल्स की बात कर रहे हैं। तो ये SHEET METAL का एक बहुत उपयोगी उपकरण है जब हमें छोटा मोटा कोई काम करना होता है। और अगर आपको मास प्रोडक्शन करनी होती है, मतलब एक जैसे बहुत सारे पीस बनाने होते हैं, तब हम हैंड टूल का प्रयोग नहीं करते, बहुत समय लगता है बेटा उसमें। तब हम कोई ऐसी मशीन बना लेते हैं जो फटाफट उसको बनाना शुरू कर दे। हैंड टूल का प्रयोग हम तब करते हैं जब एक आध कोई पीस बनाना होता है, उसके लिए मशीन नहीं लगाई जा सकती। ये बात समझ में आ रही है ना बेटा? ठीक है। तो आज हम इसके बारे में थोड़ा सा समझेंगे। इसको क्या कहेंगे? स्निप। अब सबसे पहले इसके पार्ट्स की बात कर लें, तो मैं इसकी एक ड्राइंग बना दूं ताकि आपको पार्ट्स बता सकूं। और ड्राइंग थोड़ी जल्दी जल्दी बना रहा हूं, इसलिए ऐसा मत कहना सर ये क्या बना दिया, ऐसा कुछ मैंने बनाया है, ठीक है। इसको क्या कहेंगे, क्या कहेंगे इसको? ब्लेड, ब्लेड कहेंगे। इसको क्या कहेंगे? हैंडल। ये जो लगे हुए होते हैं यहां पर, ये ये स्टॉपर है, मतलब यहां पर जाके ये स्टॉप हो जाएगा क्योंकि आपका ये वाला पॉइंट मिल गया है। अगर ये नहीं लगाएंगे तो ये ब्लेड एक दूसरे के ऊपर ज्यादा चढ़ जाएंगे। इसको क्या कहेंगे भाई हम? स्टॉपर। स्टॉपर मतलब यहां पर जाके इससे ज्यादा ये बंद नहीं होगा। जब ये स्टॉपर आपस में मिल जाएंगे तो आपका ब्लेड पूरा बंद हो चुका होगा। एक और चीज है यहां पर, इसको हम क्या कहेंगे? पिवोट।
पिवॉट, पिवॉट मतलब वो धुरी जिसके जिस धुरी पे ये घूमेगी चीज़ें, मतलब यही तो वो धुरी है, इस धुरी के इधर ब्लेड चल रहा है और इधर हैंडल चल रहा है, लेकिन ये धुरी अपनी पोजीशन पे फिक्स है, एक फिक्स पॉइंट जिसके दोनों तरफ मोमेंट आता है। मोमेंट मतलब घूमेगी कोई चीज़, रोटेशनल मोशन होगा। समझ में आ रही है? ठीक है, मतलब ये इस पॉइंट पे इस आर्क में ये हैंडल घूमेगा और इस आर्क में ये आपका इसका ब्लेड घूमेगा। इसको कहेंगे फेस, फेस ऑफ ब्लेड। आपको ऐसा डर लग सकता है हर बार कि इन नामों को याद कैसे करेंगे, क्या पता एग्जाम में पूछ लें कि इस इस पार्ट को क्या कहते हैं, तो नीचे ऑप्शन में अगर ये नाम लिखा होगा तो आप समझ जाओगे ना इसका काम क्या है। इसलिए नामों को रटने की जरूरत नहीं है, उन नामों का मतलब समझने की जरूरत है कि इसको हम, इस वाले हिस्से को हम फेस ही तो कहेंगे। देखिए ये आपका ब्लेड है, ये ब्लेड का फेस ही तो हो सकता है, ब्लेड तो ये है, ये फेस है आपका, इसको आप हैंडल ही तो कहेंगे, इसको आप पिवॉट ही तो कहेंगे, इसको आप स्टॉपर ही तो कहेंगे। ये जो स्टॉपर है ये तो लॉक है, एक किसी किसी में ये लॉक लगा रहता है, इसको आप लॉक कहेंगे। मैंने नहीं बनाया लॉक, लेकिन अगर किसी ने ये बना के ड्राइंग आपको दे दिया कि इसको क्या कहेंगे, इसको लॉक कहेंगे और क्या कहेंगे इसको, ठीक है। इसलिए घबराने की ये बात नहीं होती कि इस नामों को रटे कैसे। और कभी कभी ये स्टॉपर यहाँ ना देकर किसी किसी डिजाइन में वो यहाँ पर भी दिए होते हैं ऐसे, मतलब ये ऐसे मुड़ के आपस में यहाँ पर बंद हो जाएगा, तो फिर ये फल इससे ज़्यादा बंद नहीं होगा। ये बात समझ में आ रही है बेटा आपको? तो ऐसे घबराने की जरूरत नहीं है कि इसको नाम को याद कैसे करें, आप नामों के मतलब समझने की कोशिश करें। ये फेस ऑफ ब्लेड है, ये धार जो है ये ब्लेड है, ये पिवॉट है, ये स्टॉपर है, ये लॉक है और ये पूरे हैंडल हैं आपके। कोई शक इसमें? Material of construction, forge steel का या एम एस का भी बन सकता है, माइल्ड स्टील का बन सकता है, हार्ड एंड माइल्ड स्टील या हाई कार्बन स्टील का भी बन सकता है। बस हम इसके फल को हार्ड बना देते हैं, हीट ट्रीटमेंट से हार्ड बना देते हैं, ताकि इसकी धार मतलब ये हार्ड हो जाए और दूसरे धातु को काटना शुरू कर दे, खुद ना कटना शुरू हो जाए, खुद घिसना ना शुरू हो जाए, जिसको हम काट रहे हैं उसको काटे, खुद ना घिसे, इसलिए इसको हार्ड बनाना पड़ता है। इस पूरे को हार्ड बनाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ इस ब्लेड ब्लेड को हम हार्ड बनाते हैं। एक चीज़ और गौर करना, यहाँ पर आपको हमेशा एक एंगल दिखाई देगा। ये एंगल मतलब ये पतला होता जा रहा है ना हिस्सा, इससे एक तो आपको ब्लेड का एज मिलता है, है ना, और इसको हम रैक एंगल कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा? ये जो मैंने यहाँ पर बता बना रखा है ना, अगर मैं इसको साइड से आपको दिखाऊं तो ये ब्लेड कुछ ऐसा दिखाई देगा, मतलब इसको काट के अगर मैं आपको दिखाऊं तो आपको ये वाला एंगल ऐसा होता दिखाई देगा। ये है आपका ब्लेड की एज जो काटेगी वो धार, और ये एंगल जो है ये आमतौर पर आपको कितना मिलता है, सत्तासी डिग्री, मतलब नब्बे डिग्री से हम बहुत कम एंगल रखते हैं इसको, मतलब बहुत ही कम तिरछा करते हैं, बहुत ज़्यादा तिरछा करने की ज़रूरत नहीं है इसको। आप शायद उस एंगल को समझ नहीं रहे हैं, आप इसको समझ रहे हैं, ये जो बड़ी वाली जो वो है ना जो एंगल हमने बना रखा है, इसकी बात नहीं कर रहा। अगर इस ब्लेड को आप गौर से देखें, इस ब्लेड में इसकी मोटाई पे हल्की सी हमने ऐसे एंगल बना रखा है, उसको कहते हैं हम रैक एंगल। आप इसको समझ पा रहे हैं? इस ब्लेड की जो ऊपर की मोटाई है ये भी ऐसे झुकी हुई है, वो ऐसे झुकी, ऊपर वाली ऐसे झुकी हुई है ऐसे, और नीचे वाली ऐसे झुकी हुई है। बात समझ में आ रही है? तभी तो आपको ये धार मिल रही है। इसको हम कहेंगे रैक एंगल। क्या कहेंगे? और ये हर टूल में होता है रैक एंगल। हमेशा जो भी एज बना रहा होगा उसको हम रैक एंगल कहेंगे, रैक एंगल। आगे भी बहुत सारे टूल हम पढ़ेंगे, जब हम टर्नर की टूल्स की बात करेंगे, उसमें side rake angle, top rake angle, जो भी आपकी धार को बना रहा होगा, एक एज they रहा होगा और मटेरियल को फिसलने की जगह दे रहा होगा अपने ऊपर, उसको हम क्या कहेंगे? Rake angle. ठीक, यहाँ तक। इसकी लेंथ, इसकी लेंथ हम किसको कहते हैं? इस पूरे को हम इसकी लेंथ कहते हैं। मतलब जब बंद अवस्था में होगा तो इसके ब्लेड के टिप से और हैंडल के आखिरी छोर तक ये होती है इसकी लेंथ। कोई दिक्कत यहां तक सब समझ में आ गया बेटा? अच्छा, अब ये स्निप जो है ये दो तरीके की होती है। स्निप दो तरीके की होती है बेटा, एक को कहते हैं स्ट्रेट और दूसरे को कहते हैं बेंट। इसको समझने से पहले जरा एक बार इसका प्रैक्टिकल करके देख लेते हैं। ये शीट है, इसमें मान लीजिए आपको यहां पर कोई स्लॉट बनाना है, ठीक है, तो या तो आपके पास तरीका यह है कि एक मशीन लाओ, उसमें डाई पंच मोटर लगाओ, पता चला एक ही पीस बनाना है, उसके लिए इतनी महंगी मशीन, लाखों रुपए की मशीन क्यों लगाऊंगा मैं? तो मैं यहाँ मार्किंग करूंगा। सबसे पहले तो मार्किंग करनी पड़ेगी, कहाँ कहाँ से मुझे काटना है, मार्किंग तो समझ में आ रही है ना आपको। उसके बाद उस मार्किंग पे मैं इसको काटना शुरू करूंगा। सपोज अभी मैं थोड़ा जल्दी में काट रहा हूं, तो मैंने ये इसमें एक स्लॉट बना दिया, इससे काट लिया। और आप लोग भी काटना बहुत आसान होता है मतलब, लेकिन ये बहुत पतली, जिसको हम असल में SHEET METAL कहते हैं, वहां पर आप छैनी से काटोगे तो भी नहीं, ये एक सीधी लाइन में काट सकता है। ये क्या है? Straight snip. ये जो मैंने डायग्राम बनाया है ये स्ट्रेट स्निप का है बेटा। इसका काम क्या है? ये सीधी सीधी लाइन में काट सकता है, क्योंकि अब अगर मैं इसको एक गोलाई में काटने की कोशिश करूंगा ना, मान लीजिए, तो मैं मैं इसको मोड़ नहीं पा रहा हूं, ऐसे ऐसे मोड़ नहीं पा रहा हूं। उसके लिए जरूरी ये होना चाहिए कि ये हमारे जो ब्लेड है ना, ये घूमे हुए होने चाहिए, बेंट, तब जाके मैं उसको हल्का सा ऐसे झुका के फिर उसको वृत्तीय काट सकता हूँ। ये बात समझ में आ रही है आपको? अगर मुझे इसको वृत्तीय काटना है, मतलब ऐसे काटना है, कपड़ा तो है नहीं है, कपड़ा होता तो काट देता, लेकिन क्योंकि ये इसको घूमने नहीं देगा ना, ये सीधी सीधी लाइन में तो काट देगा। अगर ये ब्लेड थोड़े से घूमे हुए होते तो मैं इसको झुका सकता था ऐसे, और झुका के फिर मैं इसको वृत्तीय डायरेक्शन में घुमा सकता था। ये बात समझ में आ रही है? उसकी शक्ल, उसका आकार वो दिखने में कैसा होगा, जरा वो भी बना देना।
इसके दोनों ब्लेड, जैसे इसमें तो दोनों ब्लेड ब्लेड सीधे हैं आपके, ये उसमें ये ऐसे घूमे हुए होंगे ताकि मैं उसको थोड़ा सा अगर घुमाना पड़े, मुझे झुका के काटना पड़े, तब भी वो उसको काट दे। उसको क्या कहेंगे? Bent snip. इसको क्या कहेंगे? Bent snip. तो ये जो डायग्राम अब बन गया आपका, ये बेंट स्निप का है। बाकी सारे पार्ट्स वही रहेंगे, Material of construction वही रहेगा। इसके ब्लेड को हम हार्ड कर देते हैं हीट ट्रीटमेंट से, या फिर उसको हाई कार्बन स्टील या हार्डेंड स्टील कह लो। पूरा बॉडी एम एस की भी बन सकती है, फोर्ज स्टील भी उसको कह सकते हैं। और हाई कार्बन स्टील की बनाना चाहो तो हार्ड हो जाएगी, क्योंकि ये हैंडल बहुत पतला होता है, इसमें जोड़ लगाओगे ब्रिटल हो जाएगा, टूट जाएगा। तो इसको हम पूरी बॉडी को हाई कार्बन स्टील का नहीं बनाते हैं, खाली ब्लेड को हार्ड कर दिया जाता है बाद में। बात समझ में आ रही है बेटा? ये ब्लेड कुछ ऐसे होंगे, ऐसे ऐसे। तुमने वो देखा पान की वो काटने के लिए होता है, लगभग वैसे ही है ना ये, बस वही है ये, ठीक है। इसको हम Sheet metal में कटिंग टूल के तौर पर छोटे मोटे कामों के लिए, जो इक्का दुक्का काम है, मतलब ऐसा नहीं मास प्रोडक्शन के लिए नहीं करते हैं, उसके लिए हम करते हैं ये। समझ में आ गई बेटा बात? ओके। अब इसमें बस एक बात और रह जाती है स्निप में आपको समझने की, वो है इसका angle, cutting angle, rake angle और इसका क्लियरेंस। क्लियरेंस किसको कह रहा हूं मैं? देखो इन दोनों ब्लेड के बीच में कोई तो क्लियरेंस होगा, जब ये एक दूसरे, भाई जब ये टिप आके मिलेगा तब तक बाकी वाला हिस्सा तो ओवरलैप हो चुका ना। यहाँ पर देखो ये ओवरलैप हो रहा है ना इसके ऊपर, तो इसके बीच में जो गैप है उसको हम क्या कहेंगे? क्लियरेंस। इन दोनों ब्लेड के ऊपर बीच में आपके ब्लेड ऐसे चल रहे हैं ना बेटा, ऐसे चल रहे हैं, तो ये जो गैप है इन दोनों के बीच में, इसकी जरा चर्चा कर लो, ठीक है। अब अगर इसको मैं साइड में से आपको देख दिखाऊं ऐसे, और इसके बीच में समझो यहां पर रखा हुआ है कोई जॉब, मैं आपको ऐसे कोई चीज दिखाना चाह रहा हूं, ऐसे ऐसे काट के सामने से दिखाना चाह रहा हूं, तब आपको ये ब्लेड कैसे दिखाई देंगे बेटा? ऊपर वाला ब्लेड मान लीजिए ये है, ये इसका रैक एंगल है, बात समझ में आ गई। यहां पर रखा हुआ है आपका कोई थिन प्लेट जिसको आप काटना चाह रहे हैं, और दूसरा ब्लेड कहां आ रहा होगा? यहां आ रहा होगा। कोई दिक्कत है? ये ऊपर वाला ब्लेड है, ये नीचे वाला ब्लेड है। जब हम उसको हैंडल को प्रेस करेंगे तो ये ऐसे आना चाह रहे होंगे और इसको बीच में से यहां से काटना चाह रहे होंगे मेटल को आपको, ऐसे ही तो हो रहा होगा ना। अच्छा, इस वाली जो गैप है, ये नीचे वाला ब्लेड है और ये ऊपर वाला आपका ब्लेड है, इस गैप को हम क्या कह रहे हैं, ये थोड़ा करके बता रहा हूं मैं, क्लियरेंस। क्या कह रहे हैं बेटा? क्लियर का मतलब तो जानते हो ना, जो जगह क्लियर होती है, ये क्लियरेंस है इसका। इसका बड़ा महत्व है इस स्निप में। और ये क्लियरेंस रखा जाता है कितनी मोटी प्लेट आप काट रहे हैं, जितनी मोटी प्लेट होगी उतना ही ज्यादा ये क्लियरेंस करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अगर आपका ये क्लियरेंस अच्छा है, मतलब करेक्ट है, अगर क्लियरेंस करेक्ट है तो कटने के बाद आपका धातु जो है ना, ये वाला जो धातु यहां पर जो आपको एज मिलेगी वो ऐसी मिलेगी एज, ये है आपका धातु जो कट गया। क्या कहना चाह रहा हूं, ये जो मैंने धातु काटा है ना, अगर ये क्लियरेंस इसका सही रहा होगा दोनों ब्लेड का, तो जो आपको ये एज मिली सामने सामने की ये जो एज मिली ये बिल्कुल सीधी मिलेगी। थिकनेस में, थिकनेस की बात कर रहा हूं, जैसे ये काट दिया तो यहां पर जो आपको मिलेगा वो बिल्कुल सीधा मिलेगा। ये बात समझ में आ रही है? ओके। ब्लेड के बीच में जो क्लियरेंस है उसकी बात कर रहे हैं। अगर ये करेक्ट है तो आपको ये मिलेगी सतह कटने के बाद, जो सतह काटी है आपने वो आपको ऐसी मिलने वाली है। अगर वो लेस है तो या तो वो कटेगा ही नहीं, अगर वो बहुत करीब फंस फंस के चल रहा है ना तो या तो वो कटेगा ही नहीं, क्योंकि धातु भी हार्ड है, इतना वो नहीं है, बहुत जोर लगाना पड़ेगा आपको, वो कटने की जगह लगभग टूटेगा, आप ऐसा समझो, क्योंकि दोनों ब्लेड बिल्कुल, मतलब ये दोनों एज जो हैं बहुत आसपास आ गए, क्लियरेंस बहुत कम रख दिया है आपने। तब आपको जो ये शेप मिलेगी वो कुछ ऐसी मिलेगी, मतलब जो आपकी थिकनेस है ना मटेरियल की, मान लीजिए ये आपका मटेरियल है, इसको आपने यहाँ से काटा है, तो ये जो थिकनेस है ये आपको पॉइंटेड मिलेगी यहाँ पर, अगर आपने क्लियरेंस बहुत कम रख दिया और ताकत लगानी पड़ेगी बहुत ज़्यादा। और अगर आपने ये क्लियरेंस एंगल मोर रख दिया, मतलब ज़्यादा रख दिया, तब आपको या तो आपका ये जो मेटल है वो इसके अंदर ही घूम के फंस जाएगा, मतलब मेटल जो है इसके बीच में घुस जाएगा पूरा, कटेगा नहीं, वो ऐसे मुड़ के इसके बीच में आ जाएगा। जैसे कपड़ा भी आपने कभी कभी देखा होगा, कैंची का अगर फल ढीला है तो कपड़ा कटता नहीं है, वो ऐसे घूम के उसके अंदर घुस जाता है, फंस जाता है, लॉक हो जाता है। फंस, समझ में आ गई ना बात? मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर ये क्लियरेंस एंगल ज़्यादा है तो ये काटेगा नहीं, ये मटेरियल उसके अंदर ऐसे घुस जाएगा, ठीक है। तो इस थिकनेस के लिए इसका क्लियरेंस ज़्यादा हो रहा है, मुझे ये यहाँ पर थोड़ा सा और टाइट करना पड़ेगा, तब जाके वो ठीक काटेगा उसको। समझ में आ रही है मेरी बात? और या फिर आपको अगर आपने काट भी दिया तो आपको ये थिकनेस कुछ ऐसी मिलेगी, ऐसा, मतलब इसकी चोंच नीचे की तरफ को हो जाएगी। ये तब होता है जब क्लियरेंस एंगल ज़्यादा हो। ये मटेरियल आपको ऐसे कटा हुआ मिलेगा। तो स्निप के अंदर मुझे जो बताना था आपको मैंने बता दिया। अभी आपका कोई सवाल हो तो पूछ लीजिए। और उसके बाद ये रहा आपका SHEET METAL का एक प्लेट, ये रही आपकी स्निप, काट के देख लो, और स्टोर में से एक बेंट स्निप भी लिया ना, और थोड़ा वृत्तीय कटिंग भी करके देख लेना, तो आपको समझ में आ जाएगा कि इस बेंट स्निप से वृत्तीय कटिंग करना आसान क्यों हो जाता है। ठीक है, कोई आपका सवाल हो तो पूछे बेटा, वरना फिर इस लेक्चर को आज यहाँ पर हम रोकते हैं। कल फिर एक नए टॉपिक के साथ आएंगे। कोई सवाल बेटा? Thank you very much, good bye.